नमस्कार, मेरा नाम Dr Kaurabhi Zade है। मैं Vascular Specialist हूँ Sahyadri hospital में। आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि अगर dialysis के पेशेंट में dialysis fistula बंद हो जाता है या उसमें कुछ प्रॉब्लम होती है तो हम क्या कर सकते हैं। बेसिकली देखा जाए तो dialysis के पेशेंट में जिन्हें हफ्ते में 2 या 3 बार डायलिसिस लगता है तो उनका जो fistula होता है वो उनकी lifeline होती है, और अगर वो बंद हो जाता है तो dialysis रुक जाता है और उससे पेशेंट की जान को खतरा हो सकता है। तो ऐसे सिचुएशन में हम इमरजेंसी बेसिस पे गर्दन में या पैर में नली डाल के डायलिसिस शुरू करते हैं, बट ये टेम्पररी यानी ये थोड़े समय के लिए ही काम करता है। Permanent solution यही होता है कि एक तो फिर से नया fistula बनाना या वो ही fistula को फिर से रिपेयर करने की कोशिश करना। हर पेशेंट में नया fistula बनाना पॉसिबल नहीं होता है। बहुत बार जो fistula बनाने के लिए जो नसें होती है वो बहुत कम होती है या कभी-कभी छोटी होती है, तो हर बार आप नया fistula बना पाओगे ऐसा नहीं पॉसिबल होता है। ऐसे सिचुएशन में हम वो जो ऑलरेडी खराब हुआ fistula है या बंद पड़ा fistula है उसको ओपन करने की कोशिश करते हैं। इसको हम बोलते हैं av fistula dialysis fistuloplasty. Plasty यानी क्या होता है, कोई भी बंद नस को खोलना, जैसे हृदय की ब्लड वेसल अगर बंद हो जाती है तो हम उसको बलून से खोलते हैं। उसी तरह ये dialysis fistula की जो नस बंद हो जाती है, कभी बीपी कम व-, होने की वजह से या कभी-कभी वहाँ पे क्लॉट जमा हो जाता है, उस वजह से ये fistula बंद हो जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में हम इसको, अ, एडवांस टेक्निक द्वारा छोटी सी सुई और, अ, बलून से उसको फुगाते हैं, वो पाथ को ओपन करते हैं और फिर से उसको तैयार करते हैं। कई बार ऐसा देखा जाता है कि जो, अ, खून की गांठ है वो बहुत कड़क हो जाती है वो fistula में, तो ऐसे टाइम में हम थोड़े से, अ, जो खून का गांठ को कम करने की दवाई होती है वो डाल के वो गांठ को मेल्ट करते हैं और ऐसे टाइम में वो fistula फिर से तैयार होता है और फिर से डायलिसिस करने के लिए वो रेडी हो जाता है। इस सिचुएशन में हम बहुत बार पेशेंट को एजुकेट करते हैं कि पूरा डायलिसिस का fistula बंद होने के पहले आपको कुछ, अ, वार्निंग साइंस दिखते हैं। कभी-कभी डायलिसिस करते टाइम में उसमें फ्लो कम आता है, कभी-कभी रिवर्स फ्लो आता है, कभी-कभी क्लॉट आता है। तो ये वार्निंग साइन है कि fistula में कुछ तो प्रॉब्लम है। अगर वार्निंग साइंस में ही हमने इस चीज़ को डिटेक्ट कर लिए, उस टाइम अगर हमने fistuloplasty या जो बलून एंजियोप्लास्टी है उस टाइम हमने कर लिए तो रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे होते हैं। पूरी तरह जब fistula बंद हो जाता है और उसमें जो खून की गांठ कड़क हो जाती है तो जैसे जैसे समय जाते जाता है वैसे वैसे रिजल्ट्स कम हो जाते हैं। तो मेरा आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि अर्ली साइंस को पहचानिए एंड जल्दी से जल्दी अगर आप हमारे पास आए तो हम आपको और अच्छे रिजल्ट्स दे सकते हैं। सामान्य तौर पे ये जो भी प्रॉब्लम है ये सोनोग्राफी में डिटेक्ट हो जाता है और एक बार वो सोनोग्राफी में पता पड़ जाता है, उस हिसाब से हम सर्जरी प्लान करते हैं। ये सारी सर्जरी एक छोटे से सुई से होती है, वायर और नली से हम इसको फुगा फुगाते हैं और पेशेंट सेम डे घर जा सकता है। Dialysis fistula रिलेटेड आपको कुछ भी इंफॉर्मेशन चाहिए या कुछ क्वेरी है तो आप नीचे दिए हुए नंबर पे हमें डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं। Thank you.